अस्सलाम वालेकुम, my name is Zain Abidin. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अगर आपका भी WhatsApp अकाउंट बिल्कुल सही चल रहा था, एकदम से एक पॉपअप आ गया, नोटिफिकेशन आ गया, आपका WhatsApp बंद हो गया, बैन कर दिया, ब्लॉक कर दिया, आखिर किस वजह से किया गया, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं? बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। मेरा नाम है ज़ैन, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर देना। ऐसे हेल्पफुल कंटेंट आपका भाई आप लोगों के लिए इसी चैनल पर लाता रहता है। अब प्रॉब्लम पहले समझें फिर उसको सॉल्व करें। This account can no longer use WhatsApp due to spam, chats are still on this device. आपका WhatsApp ban हो गया, बंद हो गया, अब आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। वजह क्या? स्पैम एक्टिविटी। WhatsApp की टर्म्स एंड कंडीशन पॉलिसी है, डिफरेंट पॉलिसी है। हम लोग प्लेटफॉर्म तो यूज़ करते हैं, उनकी पॉलिसी के बारे में नहीं जानते। आप किसी ऑर्गेनाइजेशन, किसी कंपनी में काम करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल उनकी पॉलिसी के बारे में जानें। भाई आप ये वाली एक्टिविटी करेंगे तो आपको कंपनी से निकाल दिया जाएगा, एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म से निकाल दिया जाएगा। WhatsApp पर बहुत सारे लोग डिफरेंट ग्रुप्स को ज्वाइन करते हैं, उनमें डिफरेंट लोगों को तंग करते हैं या फिर डिफरेंट लिंक्स भेजते हैं, इलीगल एक्टिविटीज़ करते हैं, मतलब कि ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जो एथिकली भी ठीक नहीं होती। वो जी बी WhatsApp यूज़ करते हैं, एफ एम WhatsApp यूज़ करते हैं, कोई भी वजह हो सकती है, हज़ारों इनकी पॉलिसी हैं। ठीक हो गया, अब इसका सोल्यूशन क्या है? बहुत सारे लोग करते भी हैं, वो भी अपने WhatsApp को ठीक करना चाहते हैं। कुछ लोग इस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व भी नहीं होते, उनका भी बैन हो जाता है। तो WhatsApp जब ओपन करेंगे नीचे का ऑप्शन मिलेगा चेक रिव्यू स्टेटस, नहीं आपको मिलेगा रिक्वेस्ट फॉर रिव्यू। तो मेरा भी स्टेटस इस वजह से आ रहा है क्योंकि मैंने रिव्यू रिक्वेस्ट फॉरवर्ड की हुई है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आप लोग के सामने एक बॉक्स ओपन होकर आ जाएगा। उसके अंदर आपने उनको अपील करनी है रिव्यू के लिए कि भाई मेरी गलती नहीं है, ये गलती से आ, मेरा अकाउंट जो है ना वो बैन कर दिया गया है। आ, ये अपील अब आप लोगों ने कैसे करनी है, यहाँ पर मैं नोट पैड में आता हूँ। जैसा कि मैं नोट पैड में आया हूँ, यहाँ पर मैंने एक टेक्स्ट लिखा हुआ है। इस तरह से आपने टेक्स्ट लिखना है, I have not done any thing wrong and I am sure I have followed. मैंने आपकी टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो किया, मेरा एक्सीडेंटली वैसे ही अकाउंट रिमूव कर दिया गया, काइंडली इसको जो है ना वो दोबारा चलाया जाए, अप्रूव किया जाए। और आपने नीचे अपना नंबर भी मेंशन करना है और thanks lot भी कहना है। इस तरह से आपकी एक रिक्वेस्ट उनको चली जाएगी। 24 घंटे में वो आपके अकाउंट को चेक करके रिव्यू करके दोबारा अगर अनब्लॉक करना हुआ तो कर देंगे। अगर आपका रिक्वेस्ट रिव्यू से भी अकाउंट ओपन नहीं हुआ तो आप लोगों को ये वाला मेथड इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। यही वाला टेक्स्ट आपने देख लेना है, अपनी तरह से अपने टेक्स्ट को भी आप यूज़ कर सकते हो, रिक्वेस्ट कर सकते हो। उसमें बस मेन जो है ना आपने मिन्नत तरला ही WhatsApp वालों को करना है। सेकंड मेथड ये है, अगर रिक्वेस्ट रिव्यू से भी आपका अकाउंट अनब्लॉक नहीं होता तो ये वाला आप मेथड इंप्लीमेंट कर सकते हैं। वो ये है कि आपने WhatsApp क्रोम पे आना है, ठीक है, आपने सर्च करना है कॉन्टैक्ट whatsapp. जैसे आप सर्च करेंगे पहली वेबसाइट आपने इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद WhatsApp messenger support contact us, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। एक फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, जैसा कि मेरा पाकिस्तान, फिर आपने अपना whatsapp नंबर देना है, ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस। अब आ, मैं किस पे whatsapp यूज़ कर रहा हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ एंड्रॉयड के ऊपर, वही चेक बॉक्स आ गया। यहाँ पर वो वाला मैं अपना सारा टेक्स्ट पेस्ट करता हूँ, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, टेक्स्ट में आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट में प्रोवाइड कर दूंगा। अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप सारी डिटेल देकर नेक्स्ट करेंगे, मैंने अपना नंबर नहीं दिया तो आपकी रिक्वेस्ट whatsapp वालों को फॉरवर्ड हो जाएगी। एक दो दिन में वो आपके अकाउंट को रिव्यू करके अनलॉक कर देंगे, अनब्लॉक कर देंगे। डिपेंड करता है कि आपने कितनी सवेयर इलीगल एक्टिविटीज़ की हुई हैं। अगर कर देते हैं वेल एंड गुड, अगर नहीं करते तो फिर आपको न्यू नंबर पे whatsapp बनाना पड़ेगा, सीधी सी बात है। आ, उसके बाद जी बात आती है जब आपका whatsapp बन जाए या दोबारा ओपन हो जाए तो फिर आप भाई कोशिश करें कि डिफरेंट ग्रुप्स को ज्वाइन ना करें, फजूल इलीगल एक्टिविटीज़ ना करें, लिंक्स वगैरह शेयर ना करें। तो ये बेसिकली वीडियो थी, मैंने कहा आप लोग के साथ शेयर कर दूँ। I hope कि आप अंडरस्टैंड कर गए होंगे। वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब कर देना। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिंग वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।